मराठा एक। शक्तिशाली मराठा राज्य मुगल शासन के खिलाफ एक अजय बल के रूप में उभरा। शिवाजी 1627 से 1680 ने देशमुखों के शक्तिशाली योद्धा परिवारों की सहायता से एक शक्तिशाली और स्थायी राज्य की स्थापना की। शिवाजी ने कृषक पशुचारकों, कुनबियों को मराठों की सेना में शामिल किया और मुगलों से टक्कर ली। शिवाजी की मृत्यु के पश्चात मराठा राज्य की सत्ता चितपावन ब्राह्मणों के एक परिवार के हाथ में रही, जो शिवाजी के उत्तराधिकारियों को पेशवा यानी प्रधानमंत्री के रूप में अपनी सेवाएँ दे रहे थे। पुणे मराठा राज्य की राजधानी बन गया। पेशवाओं के अधीन मराठे एक सफल सैन्य संगठन के रूप में उत्कर्ष पर पहुँच गए। 1720 और 1761 के बीच मराठा साम्राज्य का काफ़ी विस्तार हुआ। 1720 के दशक तक मराठों ने मालवा और गुजरात मुगलों से छीन लिया। 1730 के दशक तक मराठा नरेश को समस्त दक्कन प्रायद्वीप के अधिपति के रूप में मान्यता मिल गई। उसे इस समस्त क्षेत्र पर चौथ यानी जमींदार द्वारा वसूले जाने वाले कुल भूमि राजस्व का एक बटा चार भाग और सरदेशमुखी मुख्य राजस्व संग्रहकर्ता को भुगतान किए जाने वाले भूमि राजस्व का एक बटा दसवां भाग वसूलने का अधिकार भी मिल गया। मराठा दो। सत्रह में दिल्ली पर धावा बोलने के बाद मराठों ने उत्तर में राजस्थान और पंजाब, पूर्व में बंगाल और उड़ीसा तथा दक्षिण में कर्नाटक और तमिल एवं तेलुगु प्रदेशों तक अपने प्रभुत्व का विस्तार किया। मराठों ने इन शासकों से मराठा संप्रभुता की स्वीकृति के संकेत के रूप में भेंट की रकम ली। इससे अन्य शासकों के बीच मराठों के प्रति शत्रुता पैदा हुई। 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई के दौरान मराठों द्वारा पर्याप्त सहायता न जुटा पाने का ये मुख्य कारण था।
मराठों की एक सुव्यवस्थित प्रशासनिक प्रणाली थी। स्थानीय स्थितियों को ध्यान में रखते हुए राजस्व की मांग की जाती थी। कृषि को प्रोत्साहित किया गया और व्यापार को पुनर्जीवित किया गया। यही कारण है कि ग्वालियर के सिंधिया, बड़ौदा के गायकवाड़ और नागपुर के भोसले जैसे मराठा सरदार शक्तिशाली सेनाएँ खड़ी कर सके। उज्जैन सिंधिया के संरक्षण में और इंदौर होलकर के आश्रय में फलता फूलता रहा। इन शहरों ने महत्वपूर्ण वाणिज्यिक और सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में कार्य किया। मराठों द्वारा नियंत्रित इलाकों में व्यापार के नए मार्ग खुले। चंदेरी के क्षेत्र में उत्पादित रेशमी वस्त्रों को मराठों की राजधानी पुणे में संरक्षण मिला। बुरहानपुर, जो आगरा और सूरत के बीच व्यापार केंद्र था, उसने अपने वाणिज्यिक भीतरी क्षेत्र को बढ़ाकर दक्षिण में पुणे और नागपुर को तथा पूर्व में लखनऊ तथा इलाहाबाद को शामिल कर लिया था।